नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस आइकॉनिक एस्पिरेंट पे। प्यारे साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने तैयारी को बहुत ही अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। bpscshikshakbharti की जो बात करें हम, तो ये लगातार ये इन्फॉर्मेशन आ रहा है, लगातार यह न्यूज़पेपर के माध्यम से बताया जा रहा है कि आप सभी का 15 अक्टूबर के आसपास, या फिर कह लें हम 15 अक्टूबर ना 16 या 17 के आसपास ही हम बात कर लें तो कंफर्म है कि आपका जो नोटिफिकेशन है, आपका जो आवेदन करने की जो प्रक्रिया है, यह प्रारंभ कर दी जाएगी। हम लगातार आप सभी को ये चीज़ अपडेट टेलीग्राम पे किए हुए रहते हैं, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग थोड़ा सा पढ़ाई को कीजिए। और इसी क्रम में हम लगातार कोशिश कर रहे हैं कि अभी छोटा से छोटा टॉपिक हो या फिर बड़ा से बड़ा टॉपिक, एक छोटे से लेक्चर के माध्यम से आप लोग समझ पाएँ चीज़ों को। इसी क्रम में हम आज जो लेकर आए हैं भारतीय संविधान, जिसमें हम सबसे पहले बात करने वाले हैं samvidhan ke srot, Sources of Indian Constitution, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से कंफर्म है कि 1 से 2 क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे हम बात कर लें bpscshikshakbharti की या फिर बीपीएससी प्रीलिम्स की, सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो प्यारे साथी ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा। टेलीग्राम पे आपको इसका नोट्स मिल जाएगा और हो सके तो शेयर जरूर कीजिएगा। ध्यान से यहाँ पे पहले हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे भारत शासन अधिनियम 1935। यह क्यों इम्पोर्टेंट है? आप सभी कहीं ना कहीं सोच रहे होंगे कि भारतीय संविधान के जो स्रोत हैं वो अलग-अलग देशों से ली गई है, और भी बहुत सारे आपके मन में विचार होंगे। तो याद रखना है साथी कि सारे देशों को मिलाकर वहाँ के अच्छाई चीज़ों को लेकर अपने संविधान का जो है ये निर्माण हुआ है, ये बात बिल्कुल सत्य है। लेकिन यह भी हमें याद रखना है कि जब 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट जो भारत में लागू किए जाते हैं, हम इसी सन से हम क्या पढ़ते हैं, तो इसी कड़ी से, इसी समय से हम भारतीय संविधान का विकास को पढ़ते हैं। उतना ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं था, इसलिए हम नहीं लाए। अगर वहाँ से हम पढ़ते तो कम से कम 3 से 4 क्लास आपको इसका पार्ट में मिलता, ठीक है। तो बस इतना समझना है। जैसे हम अगर बात कर ले तो भारतीय संविधान का विकास को भी हम अगर पढ़ें तो वहाँ पे हम दो भागों में पढ़ते हैं। ध्यान से सुनिएगा, थोड़ा पृष्ठभूमि आपको क्लियर कर देते हैं। एक हम पढ़ते हैं क्या, तो 1773 से लेकर कब तक, तो याद रखिएगा 1773 से आपका 1856 तक, ठीक है, 1855-56 तक, जबकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति नहीं होती है। तो इसको हम क्या पढ़ते हैं, तो यहाँ पे हम पढ़ते हैं कंपनी का संविधान, ठीक है। और उसके पश्चात जब हम पढ़ते हैं तो अठारह सौ अंठावन से लेकर वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस तक, इसको क्या पढ़ेंगे साथी, तो याद रखना है यह हम पढ़ते हैं क्राउन का संविधान, ठीक है, किसका संविधान, क्राउन का संविधान, महारानी का संविधान, इस तरह से भी हम इसको समझ सकते हैं। और अपना जो संवैधानिक विकास जो प्रारंभ होता है वह कब से होता है, तो यहाँ पे याद रखिएगा, सॉरी यहाँ पे गलती हो गया है, 1773 होगा, ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो हमारा जो संविधान का जो प्रारंभ होता है अपना, वह कहाँ से होगा, तो 1773 से होता है। लेकिन हम सभी को और हर एग्जाम में जो पूछे जाते हैं वो कहाँ से पूछे जाते हैं, तो 1773 से नहीं बल्कि 1935 से पूछे जाते हैं। इस प्रकार हम आपको 1935 से पूरा संवैधानिक स्रोत के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, चीज़ों को समझते हैं। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा और हाँ, लाइक और अपना फीडबैक ज़रूर बताएंगे। चलिए ध्यान से सुनिएगा साथी, भारत शासन अधिनियम 1935 जो है इससे क्या-क्या लिए गए हैं। तो प्यारे साथी यह जो है पहले ये जान लीजिए कि यह भारत शासन अधिनियम जो था इसमें कितने अनुच्छेद थे और क्या इसमें जो था अनुसूचियां था, ठीक है। तो याद रखिएगा कुल इसमें 1935 की हम बात कर रहे हैं, कुल इसमें 321 क्या थे, आर्टिकल थे, अनुच्छेद थे और 10 अनुसूची था, ठीक है। वर्तमान में अपने संविधान में कितने अनुसूची हैं, तो याद रखना साथी अपने संविधान में 12 अनुसूची है। भाग कितने हैं, तो 22 भाग है। और अपने संविधान का मूल अनुच्छेद कितना है, तो 395 है। इसी में अलग-अलग संशोधन जब भी किए जाते हैं तो इसी 395 अनुच्छेद के अंतर्गत संशोधन किए जाते हैं, जिसमें क ख ग इस तरह से उसको ऐड किया जाता है, ठीक है। तो ये तो थोड़ा सा आपको बेसिक चीज़ बता दिया गया है। अब हम बढ़ते हैं संविधान के स्रोतों की ओर। तो 1935 के जो भारत शासन अधिनियम है इससे जो लिया गया है पहला बात है बहुत इंपॉर्टेंट क्या, तो संघीय व्यवस्था। संघीय व्यवस्था आप सभी देखते होंगे कि भारत जो है यह क्या है, संघों का राज है। यह हमें कहाँ पे उल्लेखित मिलता है, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 1 से 4 के बीच। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। उसके बाद यहाँ से क्या लिए गए हैं, तो साथियों राज्यपाल का कार्यकाल, गवर्नर ऑफ ऑफिस का जो है कार्यकाल यहीं से लिए गए हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जब भारत शासन अधिनियम अर्थात उस समय जो था उस समय अंग्रेज़ों का शासन था और अंग्रेज़ों के अंतर्गत हम अगर बात कर लें तो 1773 से ही हम क्या देख रहे हैं तो भारत में गवर्नर, गवर्नर जनरल, वायसराय इसका विकास हो चुका था। तो इस क्रम में यहाँ पे याद रखिएगा। फिर आगे बढ़ें तो यहाँ से एक और चीज़ लिए गए हैं जो कि न्यायपालिका की ढांचा महत्वपूर्ण है। ये सारे के सारे कंटेंट को आप याद रखिएगा, अंतिम समय में आपको बहुत काम आएगा। और याद रखिएगा लोक सेवा आयोग का भी जो आपका स्थापना किया गया है इसमें इसे भी कहाँ से लिए गए हैं तो भारत शासन अधिनियम 1935 से लिए गए हैं, जो कि अभी वर्तमान में आप सभी तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, पब्लिक सर्विस कमीशन, आपातकालीन उपबंध जो है यह भी आपका भारत शासन अधिनियम से लिए गए हैं। और शक्तियों के वितरण की तीन सूचियां जो है यह कहाँ से लिए गए हैं तो प्यारे साथी यह भी आपका भारतीय संविधान के भारत शासन अधिनियम 1935 से लिए गए हैं। ठीक है, तो ये तो था 1935 से। अब हम समझना चाहेंगे, आप सभी यह सोच रहे होंगे कि सर ये तो अपने देश के बारे में हम समझ चुके हैं, लेकिन अलग-अलग राज्यों से अलग-अलग देशों से क्या-क्या अच्छाई चीज़ अपने संविधान में लिए गए हैं, थोड़ा इस पे भी चर्चा करना चाहिए। तो बिल्कुल साथ ही इस पे भी चर्चा करना चाहिए। और सबसे पहले हम बढ़ते हैं ब्रिटेन के संविधान की ओर। यही ब्रिटेन है जो कि हमारे देशों पर, हमारे देश पे अगर हम बात कर ले तो लगभग 250 वर्षों तक जो है यह हमें शोषित किया है, हमें पूरी तरह से यह क्या किया है, हमारे चीज़ों को मतलब कह सकते हैं पूरी तरह से यह निचोड़ कर अपने देश में ले गया है। तो इस प्रकार से समझ सकते हैं, इस प्रकार से यहाँ भी समझ सकते हैं कि यहाँ से बहुत सारे अच्छाई चीज़ों को हमारे देश में संविधान में वर्णित किया गया है। जिसमें सबसे पहला क्या है तो याद रखना है संसदीय व्यवस्था। अभी जो वर्तमान में आप संसदीय व्यवस्था अपने भारत में देख रहे हैं प्यारे साथी, यह संसदीय व्यवस्था कहाँ से लिए गए हैं तो याद रखना है ब्रिटेन से लिए गए हैं। वहीं हम अगर नेक्स्ट टॉपिक की बात कर ले तो वो क्या है तो राज्य अध्यक्ष का प्रतीकात्मक या फिर नाम मात्र का महत्व, तो यह कहाँ से लिए गए हैं तो यह आपका लिए गए हैं प्यारे साथी ब्रिटेन की संविधान से। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो रहा होगा, कन्फ्यूजन क्या हो रहा होगा हम समझ पा रहे हैं। देखिए राज्य अध्यक्ष की बात की जा रही है, यहाँ पे डायरेक्ट अगर आपको लिख दिया जाता कि राष्ट्रपति तो आप शायद समझ पाते हैं, लेकिन यह राष्ट्र अध्यक्ष का तात्पर्य ही है साथी क्या तो राष्ट्रपति। राज्य का कोई अध्यक्ष कौन होता है, राज्य का प्रथम नागरिक कौन होता है तो राष्ट्रपति होते हैं। और राष्ट्रपति याद रखिएगा क्या होते हैं तो प्रतीकात्मक होते हैं और या फिर हम कह लें नाम मात्र के होते हैं। जब आपको राष्ट्रपति पढ़ाएंगे आप देख पाएंगे वहाँ पे इस चीज़ को महसूस कर पाएंगे कि भारत के संविधान में राष्ट्रपति जो हैं यह प्रथम नागरिक इनको दर्जा दिया गया है, लेकिन यह जो है एकमात्र क्या है, नाम मात्र के क्या है, गार्जियन है, पेरेंट्स है, ठीक है, मात्र वो क्या है, चेहरा है, लेकिन सारे कार्य काम जो करते हैं वो कौन करते हैं, तो कार्यपालिका करती है। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। फिर क्या है आपका, तो विधायक प्रक्रिया। अब विधायक प्रक्रिया बहुत इंपॉर्टेंट है, हम आगे पढ़ेंगे क्या, तो शा-, शासन के जो है ये तीन अंग है, क्या है, एक कार्यपालिका, न्यायपालिका और कौन है, जल्दी से बता दीजिए, एक आपके लिए छोड़ा जा रहा है, जल्दी बताइए कमेंट में, कार्यपालिका, न्यायपालिका और कौन है। आप लोग टीचर बनने वाले हैं, ऑफिसर बनने वाले हैं, इतना तो जानकारी होना चाहिए। तो हम क्या पढ़ेंगे, विधायिका के बारे में पढ़ेंगे। यह विधायिका की जो प्रक्रिया है यह कहाँ से लिए गए हैं, तो ब्रिटेन के संविधान से। एकल नागरिकता बहुत इंपॉर्टेंट है, एकल नागरिकता जो कि हमारे संविधान के अनुच्छेद 5 से 11, आर्टिकल 5 से 11 जो है यह नागरिकों के लिए है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे चीज़ याद रखिएगा। जो कि कहाँ से लिए गए हैं, तो याद रखना है यह एकल नागरिकता ब्रिटेन के संविधान से लिए गए हैं। फिर क्या लिए गए हैं, तो परमाटि परमाधिकार रीटे, ठीक है, रीटे कितने प्रकार के हैं, तो रीट 5 प्रकार के हैं, ठीक है। ये 5 प्रकार के जो रीट है ये कहाँ से लिए गए हैं, ब्रिटेन के संविधान से। और यह जो रीट है यह किस संविधान के, सॉरी, किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है, तो साथ ही यह हमारे अनुच्छेद 32 के अंतर्गत आता है। और किसके अंतर्गत आता है, तो अनुच्छेद तीन सौ, तीन सौ पैंसठ के अंतर्गत आता है। I think मुझे थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन है, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, 365 या 362, थोड़ा सा यहाँ कंफ्यूजन है, थोड़ा एक बार चेक कर लीजिएगा। ये 100% आपका आर्टिकल 32 जो है यह 5 प्रकार की रीटों के बारे में चर्चा करता है, जिसमें जो, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे है आपका मंत्रिमंडल प्रणाली जो है, कैबिनेट सिस्टम, यहीं से लिए गए हैं। और परमाधिकार तो हम बता ही दिए आपको। संसदीय विशेषाधिकार जो है यह भी कहाँ से लिए गए हैं, तो साथ ही यह ब्रिटेन से लिए गए हैं। तथा द्विसदनात्मक, ठीक है, क्या है द्विसदनात्मक, आप देखते होंगे सदन जो है ये क्या है, दो तरह के हैं, एक कौन है, तो एक आपका लोकसभा है, तो दूसरा कौन है, राज्यसभा है। वहीं हम अगर राज्य की अगर बात कर ले तो एक कौन होता है, तो एक, एक कौन होता है, विधानसभा होता है, तो दूसरा कौन होता है, विधान परिषद होता है। इस तरह से आप समझ सकते हैं कि ब्रिटेन से जो है यह कुल इतने प्रकार के प्रावधान को भारत के संविधान में वर्णित किया गया है। अमेरिका बहुत इंपॉर्टेंट है और अमेरिका के बारे में बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि अमेरिका के जो संविधान है यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ लिए गए हैं, वह है क्या, तो मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट्स। और भारतीय संविधान को जीवित करने वाला जो अगर कोई प्रावधान है तो वह है आपका फंडामेंटल राइट्स। यही अधिकार है, यही एक जो है कह सकते हैं प्रावधान है जो कि भारत के नागरिकों को संविधान के प्रति क्या करती है तो गारंटी देती है, भरोसा देती है। साथ ही यह जो फंडामेंटल राइट्स है यह हमारे संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है आपसे पूछे जाएंगे। आगे हम सारा डिटेल में चर्चा करेंगे। लगातार आपका क्लासेस पॉलिटी का और हिस्ट्री का चलता रहेगा। तो याद रखिएगा हमारे भारत के संविधान में आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक जो है, 35 तक जो है यह क्या है, तो साथ ही यह हमारे नागरिकों की जो मौलिक अधिकार है इसके बारे में चर्चा की गई है। ठीक है, इसको आप लोग याद रखिएगा। फिर क्या है यहाँ से लिया गया है तो अमेरिका के संविधान से न्यायपालिका की स्वतंत्रता को ली गई है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। अगर हम अगर बात कर लें ब्रिटेन के संविधान की, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे आपको तुलनात्मक चीज़ों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं। तो ब्रिटेन के संविधान की अगर हम चर्चा करें तो यहाँ भी क्या है, न्यायपालिका है, जुडिशरी यहाँ पे भी है। परंतु याद रखिएगा जब आप 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट को पढ़ेंगे तो क्या हुआ था, 1773 के बाद 1784 के एक्ट आए थे, उसके बाद और भी एक्ट आए थे। तो इसी एक्ट के बीच में क्या हुआ था, भारत में एक न्यायपालिका की शुरुआत की जाती है, कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की जाती है। परंतु याद रखिएगा यह सर्वोच्च न्यायालय जो थे वो क्या थे, पूरी तरह से स्वतंत्र नहीं थे। वह सर्वोच्च न्यायालय को क्या किया जाता था, तो गारंटी कंपनी के अंतर्गत ही भी कंपनी के जो अधिकारी थे उनके अंतर्गत में रखा जाता था। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। तो इस कारण से भारत के संविधान में जो है वह न्यायपालिका की जो व्यवस्था की गई है वह कहाँ से की गई है, तो संविध अमेरिका के संविधान से की गई है, जहाँ पे न्यायपालिका को एक स्वतंत्र निकाय माना गया है। और याद रखिएगा न्याय वही कर सकता है जो कि बिल्कुल स्वतंत्र हो, निष्पक्ष हो। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको किसी के लिए न्याय करना पड़े और एक तरफ आपका भाई है तो दूसरा तरफ आपका दोस्त है, तो आप ही बताइए आप किसी के प्रति न्याय बेहतर ढंग से नहीं कर पाएंगे और ज़्यादा चांसेस है कि आप अपने सगे लोगों का ही क्या करेंगे, भलाई करेंगे। तो जाहिर सी बात है, इसलिए क्या कहा गया है, न्यायपालिका को स्वतंत्र निकाय का दर्जा दिया गया है, वह स्वतंत्र रूप से किसी का भी न्याय करेगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है क्या, तो नेक्स्ट आपका लिया गया है न्याय पुनरीक्षण या फिर पूर्वावलोकन का सिद्धांत। बहुत इंपॉर्टेंट है, हम चर्चा करेंगे आगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। सत्तरवीं बीपीएससी अगर कोई दे रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग इस चैनल से जुड़े रहिएगा। गारंटी देते हैं, इतिहास, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, जीएस कुछ भी हो, पूरा जीएस ऐसा कंप्लीट करवाएंगे कि आपको मतलब हम क्या ही बोलें, बस इतना समझ लीजिए कि आपको बेहतर कंटेंट यहाँ पे मिलने वाला है। अब हम बात करते हैं न्यायिक पूर्वावलोकन के। तो साथ ही जब भी ध्यान सुनिएगा, न्यायिक पूर्वावलोकन क्या होता है। जैसे न्यायिक स्वतंत्रता है, ठीक है, न्यायपालिका जो है स्वतंत्र है, ये बात सत्य है, लेकिन कभी-कभी वो भी तो न्यायपालिका भी एक इंसान है और शायद कभी कोई गलती उनसे हो जाए, ठीक है। इस परिस्थिति में क्या किया गया है, यह भी प्रावधान रखा गया है कि जो भी न्याय किया जाएगा उसको एक बार पूर्वावलोकन भी किया जाएगा। इसी को हम क्या करते हैं, पूर्वावलोकन का सिद्धांत। अर्थात जो भी अगर कोई सजा किसी को मिला है उसको माफ़ कर दिया गया फॉर एग्जाम्पल, लेकिन एक बार विचार सभी जितने भी वरिष्ठ जो जज हैं, जितने भी न्यायपालिका हैं, वो सभी एक बार विचार विमर्श करेंगे जो कि यह व्यक्ति को क्या किया जाए, यह व्यक्ति का सजा माफ़ किया जाए अन्यथा नहीं किया जाए। ये सभी चीज़ होता है, ठीक है, पूर्वावलोकन के अंतर्गत विचार करना, फिर से विचार करना। आगे बढ़ते हैं तो साथियों, अमेरिका के संविधान से उपराष्ट्रपति पद की जो आप देखते हैं इसकी व्यवस्था की गई है। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को पद से हटाए जाने का, राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का, ये सभी जो प्रावधान है यह अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। आप जब संविधान पढ़ेंगे तो सॉरी, आप जब राष्ट्रपति पढ़ेंगे तो राष्ट्रपति के शक्ति, राष्ट्रपति के कार्य, राष्ट्रपति के हटाने की प्रक्रिया सब आपको पढ़ाएंगे और उसी के अंतर्गत आप पढ़ेंगे राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो आयरलैंड का संविधान है। आयरलैंड के संविधान से क्या-क्या लिए गए हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ लिए गए हैं, जिसमें सबसे पहले है क्या, तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। अब पूछेंगे आप कि प्यारे साथी ये क्या हो रहा है। देखिए, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत जो होता है वो क्या होता है, तो याद रखिएगा फंडामेंटल राइट्स यहाँ पे लिख देते हैं, मूल अधिकार। ये क्या है, तो ये हमें संविधान जो है ये गारंटी देती है कि भारत के जो नागरिक होंगे उनको कुछ अधिकार दिए जाते हैं, लेकिन इस अधिकार को पूरा कौन करेगा, तो याद रखना है सरकारें करेगी। और उस सरकार के जो कार्य को बताया गया है कि वो उनको क्या-क्या करना है, कितने सीमाओं में रहकर करना है, इसी को हम क्या कहते हैं, तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, जिसमें राज्य के सरकारों को कार्य करने के लिए क्या किया गया है, उनमें कानूनों का प्रावधान है, नियमों का प्रावधान है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति क्या है, तो राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति जो है यह कैसे राष्ट्रपति का निर्वाचन होगा, ये मतलब कैसे उसका वोटिंग होगा, कैसे उसका सिलेक्शन होगा, कौन बेहतर राष्ट्रपति होगा, राष्ट्रपति के क्या योग्यता होनी चाहिए, इन तरह तरह की बातों को हम इस पे करते हैं, जो कि कहाँ से लिए गए हैं, तो आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं।
आगे बढ़ते हैं तो आगे है कनाडा का संविधान, ठीक है। कनाडा का संविधान से क्या लिए गए हैं तो याद रखना है आपका सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था। अभी हमने क्या बोला, अभी आप, आपको ऊपर में हम जस्ट बताए हैं कि भारत जो है यह क्या है तो संघों का राज्य है, संघों का क्षेत्र है, ठीक है। यहाँ अगर चाहे कि क्या चाहे कि बिहार, फॉर एग्जांपल हम बोल रहे हैं बिहार जो है यह क्या हो तो दिल्ली सरकार जो है, केंद्र सरकार जो है इससे अलग हो जाए, नहीं हो सकती है। बिहार बोले कि हम स्वतंत्र होना चाहते हैं, हम अपना राज्य अपना अपना खुद का सरकार बनाना चाहते हैं, कतई भी नहीं हो सकता है। तो याद रखिएगा इसी को हम क्या कहते हैं, सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था, जो कि राज्य में विपक्ष की सरकार हो सकती है, लेकिन जब आए बात पूरे देश की तो उस सरकार को ना चाह के भी क्या होना पड़ेगा, सरकार को केंद्र सरकार के साथ होना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ बात देश की आती है। आप देखते होंगे, इस चीज़ को आप अनुभव कर पा रहे होंगे कि जब भी अलग-अलग राज्य में, जैसे हम बिहार की बात कर लें, कोलकाता की बात कर लें, झारखंड की बात कर लें, ठीक है, तो इन राज्यों में जो है यह क्या है, तो यह विपक्षी दल का पार्टी है, जैसे आप देख सकते होंगे। और यूपी में जो है वह बीजेपी की पार्टी है, लेकिन फिर भी कभी-कभी आप ऐसा देखते होंगे कि नरेंद्र मोदी जो हैं यह सभी पार्टियों के, सभी राज्य के पार्टियों को क्या करते हैं, इनवाइट करते हैं कुछ विशेष बैठक पे। तो इस समय आप या क्या फील करते हैं कि जो भारत है यह क्या है, संघीय व्यवस्था है, ठीक है। वह विपक्ष है, वो एक दूसरे की आलोचना कर रही है, फिर भी वो एक दूसरे के साथ है, इसी को तो हम कहते हैं संघीय व्यवस्था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अपशिष्ट शक्तियों का केंद्र निहित होना। देखिए कुछ शक्तियां जो है वह केंद्रों के पास निहित है, यह जो है कहाँ से लिए गए हैं, तो कनाडा के संविधान से। अब जो है अपने संविधान में जो शासन की प्रणाली है तीन प्रकार की है, ठीक है, कौन-कौन, तो एक केंद्र, एक राज्य और एक क्या होगा, तो एक गांव लेवल पर जिसको हम ग्राम पंचायत या नगर निकाय बोलते हैं, ठीक है। लेकिन याद रखना है जो शक्तियां होगी वो क्या होगी, शक्तियों में भी विकेंद्रीकरण होगा, परंतु याद रखिएगा अधिक जो शक्तियां होगी वह क्या होंगे, तो केंद्र के पास निहित होगी, ठीक है, याद रखिएगा। केंद्र राज्य, केंद्र द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति की जाएगी। सबसे इंपॉर्टेंट बात, किसी भी केंद्र में राज्यपाल अर्थात गवर्नर की जो नियुक्ति की जाती है वह किसके द्वारा की जाती है, तो केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है। आप देखेंगे जब भी चुनाव होता है देश में तो जितने भी राज्य में जो राज्यपाल होते हैं उनका क्या होता है, तो छः महीना एक साल के अंदर में बदलाव कर दिया जाता है, क्योंकि जो राज्यपाल थे वो कौन थे, तो वह जो पहले जो जीते हुए पार्टी थे, पहले जो सत्ता में पार्टी थी उसकी सर, उसकी थे, तो इसलिए क्या कर दिया जाता है, उनको हटा दिया जाता है और अपने पार्टी के लोगों को राज, अलग-अलग राज्य में राज्यपाल बनाया दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद है उच्चतम न्यायालय पर परामर्श या फिर न्यायालय न्यायिक निर्णय का अधिकार, यह हमें कहाँ से है, तो यह कनाडा के संविधान से ये स्रोत मिलते हैं, याद रखिएगा। उच्च न्यायालय का परमा-, परामर्शी न्याय निर्णय का जो त-, हम कह सकते हैं प्रावधान है, यह कनाडा के संविधान से लिए गए हैं। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से क्या लिए गए हैं, तो याद रखिएगा समवर्ती सूची, ठीक है, समवर्ती सूची यह जो है आपका कहाँ से लिए गए हैं, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिए गए हैं। ये सारे के सारे चीज़ आपको याद रखना है, हम एक एक आपको पढ़ाएंगे, एक एक टॉपिक आपको हम कवर करवाएंगे। व्यापार, वाणिज्य और संगमन की स्वतंत्रता, किसी भी व्यक्ति को व्यापार करने की, वाणिज्य करने की, ये सभी जो है ये स्वतंत्रता कहाँ से ली गई, तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। और यह भी लिया गया है कि संसद के दो सदनों की संयुक्त बैठक, आप देखेंगे, क्या देखेंगे आप कि जैसे संसद अपने देश में क्या है, तो संसद की दो प्रणालियां हैं, एक लोकसभा एक राज्यसभा, ठीक है। अगर किसी विधेयक पर, किसी कानून पर दोनों सदनों में मतभेद हो जाए, ऐसे प्रावधान में क्या किया जाता है, तो संयुक्त बैठक किया जाता है। और यह संयुक्त बैठक जो है यह कहाँ से प्रावधान है, तो ऑस्ट्रेलिया के प्रावधान है, ऑस्ट्रेलिया से लिए गए हैं, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो जर्मनी है, जर्मनी का वाइमर संविधान इसको हम कहते हैं, इससे क्या लिया गया है, तो आपातकाल के समय मूल अधिकारों का स्थगित हो जाना, यह जो है जर्मनी के संविधान से लिए गए हैं। आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारे पास आर्टिकल 12 से 35 तक जो हमारे पास फंडामेंटल राइट्स जो दिए गए हैं भारतीय संविधान के द्वारा, भारतीय नागरिकों को गारंटी दी गई है स्वतंत्रता की। इस गारंटी को कब नष्ट कर दिया जाता है, जब देश में, राज्य में आपातकाल की परिस्थिति होती है, तो ये सारे के सारे जो हमारे पास फ्रीडम है ये सारे समाप्त हो जाते हैं। और यह आपका जर्मनी से लिया गया है, याद रखिएगा। सोवियत संघ से क्या लिया गया है, सोवियत संघ का तात्पर्य है आपका वर्तमान में क्या है, तो वर्तमान में फ्रांस, ठीक है, सॉरी रूस। चलिए यहाँ से क्या लिए गए हैं, तो मूल कर्तव्य बहुत इंपॉर्टेंट है, हर व्यक्ति का कुछ अधिकार होना चाहिए, तो कुछ उसका भी अधिकार होना चाहिए। जैसे संविधान ने हमें कुछ अधिकार दिया है, ठीक है, तो क्या हमारा भी तो अधिकार बनता है कि हम अपने संविधान को सुरक्षित रख सकें। तो इसी के लिए मूल कर्तव्य की जो प्रावधान है यह हमें सोवियत संघ से देखने को मिलती है। और याद रखिएगा सबसे इम्पोर्टेंट बात, प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय का जो आदर्श है यह भी आपका कहाँ से लिया गया है, तो सोवियत संघ से लिया गया है।
आपका नेक्स्ट जो चैप्टर होने वाला है, नेक्स्ट जो क्लास होने वाला है, वह डायरेक्ट आपका प्रस्तावना का ही होने वाला है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कल का क्लास भी आपके लिए। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है तो फ्रांस, फ्रांस से क्या लिए गए हैं, फ्रांस से क्या लिए गए हैं साथियों, गणतंत्रात्मक ढांचा, रिपब्लिक स्ट्रक्चर लिए गए हैं। स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के आदर्श की बात यहाँ पे की गई है। ठीक है साथी, सॉरी यहाँ पे एक चीज़ हमसे मिस्टेक हो गया, उसके लिए क्षमा चाहेंगे। फ्रांस यहाँ या सोवियत संघ आपका रूस हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा सा एक्चुअली में हो, हो जाता है थोड़ा सा गड़बड़, तो आप लोग थोड़ा कोऑपरेट कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दक्षिण अफ्रीका का संविधान यहाँ से क्या लिए गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, और यह आपका संविधान में संशोधन की प्रक्रिया जो है यहीं से होती है। देखिए संविधान जो है ये हमारे संविधान में कितने अनुच्छेद है अभी हम आपको बताएं, तीन सौ पंचानवे। किसी भी अनुच्छेद में, किसी भी प्रावधान में अगर बदलाव करना है संसद को, तो वो क्या करेगी, तो यह संशोधन प्रक्रिया के अंतर्गत करेगी, और यह संशोधन प्रक्रिया जो है यह हमारा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत होता है। ठीक है, क्लियर कर रहे हैं एक एक चीज़, दम ध्यान से सुनिएगा। फिर क्या है तो राज्य के सदस्यों का निर्वाचन, राज्यसभा में जो सदस्यों की जो निर्वाचन पद्धति है यह आपका दक्षिण अफ्रीका से लिए गए हैं। और अंतिम है जापान की संविधान, जिसमें विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। ठीक है, क्या है, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। कोई भी जो प्रक्रिया होगा, जो कोई भी अगर कार्य किए जाएंगे तो वो विधि के अंतर्गत, अर्थात संविधान का जो कानून होगा वही सर्वोपरि होगा। यह हमें कहाँ से बताता है, तो जापान के संविधान से। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। और जापान के संविधान के कारण ही अपना जो संविधान है यह इतना सर्वोपरि है, क्योंकि संविधान से बड़ा कोई नहीं है, याद रखिएगा। और संविधान के अंदर जितने भी बातों का उल्लेखित किया गया है उसी के अंतर्गत हर नागरिकों को, हर पदाधिकारी को, हर राजनेता को, या फिर कह लें हम हर न्यायपालिका को कार्य करना है। ठीक है, तो ये आपको जानकारी मिल चुका कि भारतीय संविधान के जो स्रोत हैं यह क्या-क्या हैं, क्या-क्या कौन-कौन से टॉपिक कहाँ-कहाँ के संविधान से लिए गए हैं। अब हम बढ़ते हैं थोड़ा सा यहाँ पे, जो कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं, भारतीय संविधान के विभिन्न भाग तथा विषय। इसमें आप देख लीजिएगा, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है, हम आपको पहले ही बता दिए भाग कितने हैं, तो भाग साथी बाईस हैं। और इसमें अनुच्छेद कितने हैं, आर्टिकल कितने हैं, तो तीन सौ पंचानवे है, जो कि हम आपको बता दिए हैं। उसके बाद इसमें अनुसूचियां कितनी है, तो बारह है। ठीक है, ये आप याद रखिएगा। आगे यहाँ पे कुछ नहीं है, बस यही दिया गया है किस भाग में क्या-क्या है।
ठीक है ना। तो ये सब आप लोग देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे संविधान की अनुसूचियाँ भी है, जो कि अनुसूचियाँ कितने हैं, बारह हैं। किस अनुसूची में क्या-क्या है यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, एक से लेकर चार। अभी हम आपको क्या बताएं तो राज्य के नाम एवं उसके क्या है, तो राज्य क्षेत्र, संघ राज्य क्षेत्र के नाम और उसकी सीमाओं के बारे में वर्णित है। वहीं पे दूसरी अनुसूची में बढ़ते हैं तो यहाँ पे क्या है, तो यहाँ हम पढ़ते हैं भारत का राष्ट्रपति, राज्यपाल राज्यों के और लोकसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति, इन सभी के बारे में हमें जानकारी मिलता है। तो इस तरह से थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। यही कुछ इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोग उम्मीद करते हैं कंटेंट में कोई कमी नहीं है साथी, याद रखिएगा कंटेंट में कोई कमी नहीं है। आप पूरा इसका पीडीएफ लीजिएगा और रट्टा मारिएगा नहीं, चीज़ों को समझिएगा। वीडियो एक बार दो बार देखिएगा, पीडीएफ को अपने पास रखिएगा। हो सके तो इसी तरह से आप एक फ्लो चार्ट बनाकर अपने कॉपी में सादे पेज लेकर उसको बनाइएगा, सारा का सारा चीज़ याद हो जाएगा। और हम आपको गारंटी देते हैं कि यहाँ से हर एग्जाम में आपका दो से तीन क्वेश्चन कोई नहीं रोकेगा, कोई भी नहीं, चाहे आप किसी एग्जाम दो, कोई भी एग्जाम दो देश में आपका कंफर्म यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। तो आज के लिए इतना ही, उम्मीद करते हैं चीज़ें समझ में आया होगा। अगर आया है तो प्लीज़ साथी आप लोग अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।